नमस्कार बच्चो बीए फर्स समिस्टर के लिए मैंने 83 वीडियोज अपलोड किये थे सेकंड समिस्टर के लिए 78 वीडियोज अपलोड किये थे आप मैंसे कुछ लोगों की बहुत शिकायत थी कि मैम चैनल का नाम तो इंग्लिश लिटरेचर और लेंग्वेज है लेकिन लेंग्वेज पर तो आपके वीडियो हैं ही नहीं दो चार वीडियो मैं अप्लोड किये थे जिन में वन वर्ड सस्टूशन के कुछ वीडियो थे ए अब आप बीए में आ चुके हैं ट्रांसलेशन तो आपको क्लास फर्स से ही सिखाया जाता है अपनी बात को इंग्लिश में कैसे कहना है आप हिंदी बैग्राउंड से हैं उर्दू बैग्राउंड से हैं आपके घरों में हिंदी बोली जाती है या उर्दू बोली जाती है बहरत में कितनी सारी भाशाएं बोली जाती हैं लेकिन अपनी उनी बातों को आप जब English में express करते हैं तो आपको translation की जरुवत होती है और यहाँ इस semester में यानि कि आपके fourth semester में translation पर focus है क्योंकि इस semester का जो paper है course का title ही है Indian Literature in Translation and Translation Practice यह course का title है fourth semester का जो आपका paper होगा उसका title यही है Indian Literature in Translation यानि कि translation में जो Indian Literature available है जैसे Hindi किया literature है पंजाबी literature है मराथी literature है तो उनका English में translation होके आपको पढ़ने को मिलेगा और आधा जो part है इसका translation practice यानि आपको translation सीखना है Hindi to English, English to Hindi एक paragraph आपके लिए आएगा आपके paper में वो आपको translate भी करना है तो इस बार में translation भी आपको कराऊंगी कोशिश करूँगी जैसे मैंने आपके पिछले semester में सहयो किया है और मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आपको कराने की और इस semester में भी मैं कोशिश करूँगी तो चलिए देख लीजे अपना syllabus आपका जो first unit है उसमें introducing translation यानि translation का एक introduction है आपके समख्ष A brief history and significance of translation in a multi-linguistic and multicultural society like India यानि एक brief history होगी एक संशिप्त इतिहास होगा and significance माने एक महत होगा आपको बताया जाएगा of translation अनुवाद का in a multi-linguistic का मतलब होता है बहु भाशाई जाहन एक से ज़्यादा भाशाएं बोली जाती है अब आप अमेरिका में जाएए वहाँ English बोली जाती है इंग्लेंड में जाएए वहाँ English ही बोली जाती है फ्रांस में जाएए वहाँ French बोली जाती है जर्मनी में जाएए वहाँ German भाशा बोली जाती है लेकिन भारत जैसे देश में तो बहुत सारी भाशाएं बोली जाती है हमारे यहाँ UP बिहार में हिंदी बोली जाती है राइस्थान में हिंदी है मध्यपरदेश में हिंदी है लेकिन महराष्ट में जाएए तो वहां मराथी है तो multi-linguistic society है and multicultural society है यानि बहुत सांस्कृतिक समाज है हमारा like India यानि भाश जैसे देश में ट्रांसलेशन बहुत ज भाशा समझ में नहीं आती और वो तमिल बोलते हैं तो उनको हमारी हिंदी भाशा समझ में नहीं आती तो एक connecting language है English हमारे लिए वो जो हमको आपस में जोड़ती है मैं आप लोगों से जुड़ी हुई हूँ बहुत सारे पूरे इंडिया के बच्चों से में जुड़ी हुई ह बहुत सारे आपके messages आते हैं भारत को तो छोड़िये मेरे पास बांगलादेश से पाकिस्तान से और नेपाल से कई सारे देशों से बच्चों के messages आते हैं तो वहां में किस तरीके से जुड़ी हुई है English के माध्यम से ही तो हम लोग जुड़े हुए है एक दूसरे से तो English ने हमको connect कर रखा है यह इसका महत्त है significance है तो इस पर सवाल आपस पूछा जाएगा है पहले आपको brief history पढ़नी होगी इस history पर सवाल आएंगे आपके exam में कि कैसे translation शुरू हुआ तो आपको वापस वहीं जाना पड़ेगा कि English जब यहां आई अंग्रेज यहां आई उन्ह पूरा उस इतिहास में आपको जाना होगा और फिर आपको significance बताना होगा महत्त बताना होगा कि अंग्रेजी का हमार यहां क्या महत्त है वैसे तो हम अपनी भाशा पर बड़ा नाज होता है जैसे मैं हिंदी भाशी हो तो मुझे अपनी हिंदी भाशा पर बहुत नाज है ब हमको connect कर रही है वो तो अंग्रेजी भाषा ही है ना जो हम सभी easily सीख पाते हैं और एक दूसरे से जुड़ पाते हैं तो ये आप significance बताएंगे जब आपसे questions किये जाएंगे चीक है तो ये हुआ आपका पहला part unit first का और second part में क्या है literal translation versus free translation अब ये दो concept आपको समझने हैं translation के ये दो phases हैं ये दो aspects हैं एक तो होता है literal translation यापको एक word का exact equivalent पता लगाना है याई अंग्रेजी का कोई शब्द है तो उसका हिंदी भाषा में उसका equivalent क्या है हिंदी equivalent तो वो literal translation हुआ और दूसरा free translation है free translation में क्या है spirit आ जानी चाहिए यानि कि meaning समझ में आ जाना चाहिए जरूरी नहीं कि आप exact equivalent बताएं उस भाषा का तो वहाँ थोड़ी सी freedom होती है आपको आजादी होती है कि आप अपने तरीके से भी बात को समझा सकते हैं यानि इंग्लिश में जो बात कही जा रही है अब वह हिंदी में आप अपने तरीके से समझा दे exact equivalent अगर आपको नहीं भी मालूमें तो वह free translation होता है फिर second unit देखते हैं यहाँ पर using tools of technology for translation अब तो बहुत सारे apps आ गये हैं translation के mobile में आपके में बहुत सारे apps होंगे आपके computer में होंगे laptop में होंगे आप Hindi में बोली है वो English में translate कर देते हैं या आप English में बोली है वो Hindi में translate कर देते हैं हलंके वो सटीकता नहीं आ पाती कई बार मैंने देखा है मेरे घर में मेरे love husband ये मेरे बच्चे बताते हैं के मम्मी आप इसको क्यों नहीं यूज करते हैं ये apps तो जब देखा हमने बलके typing के लिए बोलते हैं कि आप typing के लिए जैसे हम research papers अपने type करते हैं तो कि आप typing लिए इसको यूज कीजे आप बोलिए और ये type कर देगा लेकिन वो इतनी mistakes करता है हम कुछ बोलते हैं वो कुछ सुनता है और ट्रांसलेशन में तो वो अर्थ का अनर्थ कर देता है कबारा कर देता है तो देखे ये मशीने हैं चाहे मोबाइल है कंप्यूटर है लैप्टॉप है ये सब मशीने हैं मनुश्य ने बनाई है ये मनुश्य का स्थान कभी नहीं ले सकती तो हम जो translation करते हैं वो कोई भी computer laptop नहीं कर पाता वरना आप मुझे request नहीं भेज रहे होते हैं कि मैं इस कहानी को हमें बता दीजे पढ़ा दीजे या इस essay को हमें पढ़ा दीजे क्योंकि कोई भी machine वो translation नहीं कर सकती जो हम ठाणसलेशन कम्प्उटर मुबाईल ठाणसलेशन इनके बारे में इनके अप्स के बारे में बताना होगा कि इस तरीके के अप्स हैं हम उनके माध्यम से ठाणसलेशन कर सकते हैं software or translating different kinds of text with different levels of complexity and for transliteration तो किस तरीके से हम software को यूज़ कर सकते हैं apps का प्रियोग कर सकते हैं, computer mobile का प्रियोग कर सकते हैं और क्या भूमिका ये सब apps, ये सब appliances, ये सारी machine है, ये सारी technology, ये सारी technique निभा रही है translation के field में, तो ये सब discuss किया जाएगा unit second में, फिर आएगा unit third, इसमें है fiction, fiction, आप short fiction तो पढ़ चुके हैं, first semester में था आपके लिए कहानिया थी, अब यहाँ पर रमिनार्ट टैगोर की ये रचना है, the home and the world, इसको translation किया है सुरेनार्ट टैगोर ने, तो ये आपके syllabus में है, कोशिश करूंगी upload करने की, और अमरता प्रितम का है पिंजर, ये मेरा सबसे favorite novels मैं से एक है, और इस पर जो film बनी थी, पिंजर, गजब फिल्म थी, और मुला माताउन करकी, और मनोज बाजबे की, रॉंग्टे खड़े कर देने वाली film थी, अगर आपने नहीं देखिया, तो देख लीजेगा, और ये तो मेरा favorite है, इसको तो मैं पूरी-पूरी कोशि वो अपलोड करने की कोशिश करूँगी, और आगे दिखते हैं, फिर आपकी fourth unit है, इसमें poetry है, जैस शंकर प्रसाद का आंसू है, जो के translated version में उसका title है, The Garden of Loneliness, और इसका translation Charles S.J. White ने किया है, और जलही मोतिलाल बनारसिदास से, जो publication का नाम है, वहां से ये published है, तो आप व हरी सकते हैं, फिर है कबीर का The English Writing of Ravina Tagore, और ये 94 में publish हुआ है, और ये पूरी details आपको दे रखी हैं, सेसर कुमार दास, साहित्ते अकेडमी, और ये verses 1, 2, 8, 12, 53, 59, ये verses आपके लिए हैं, syllabus में हैं, तो अब देखिए, मुझे खुद ही ये मंगाने पड़ेंगे, क्योंकि मेरे पास ये हैं नहीं, ये जो सारा literature है, पिंजर तो मेरे पास है, लेकिन बाकी ये सब मैं खुद भी order करूँगी, और आप लोग भी order कर लीजेगा, मंगा लीजेगा, अब ये मैं सोचिएगा, कि इन्हें से कोई रह जाए, पढ़ाने से, कि मैं हम आपने टेक्स तो मंगा लिया, और फिर हमें कराया नहीं, upload नहीं कराया, मैं कोशिश कर सकती हूँ, क्योंकि बहुत सारे काम होते हैं, मैं बार बार आपको ये बताती रहती हूँ, कोशिश मेरी पूरी रहती है, तो मंगा फिक्षन यानि के कहानिया, तो भीशम साहनी की कहानी है, अमर्सर आ गया, महाश्वेता देवी की कहानी है, दाहंट, अभी तक महाश्वेता देवी की जो हमारी यहां से लेवस में थी, वो दोपदी थी, उसके लिए बहुत बच्चों ने request भेजी, लेकिन वक्त ही नहीं म प्रामा में मोहन राकेश का आध्य धूरे है, हाफवे हाउस नाम से, और विजयत एंदुलकर का कर्ण्यादान है, और आपका जो सेवंथ यूनिट है, इसमें ट्रांसलेशन प्रेक्टिस है, नहीं मैं अभी आपको बताया था न, एक वन पैसेज फॉर ट्रांसलेशन, एक प्रेजन, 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 प्रे इसी तरह किसे future के होते हैं future indefinite future continuous future perfect future perfect continuous तो वो हम एक एक करके सारा कुछ पढ़ेंगे और जैसे models हैं उनका use कहां किया जाता है यह जो models होते जिनके साथ हमेशा वर्व की first form ही आती है आपने यह uses पढ़े होंगे रूल्स पढ़े होंगे तो एक बार फिर से आपके बच्मन की ओर लोटेंगे और कोशिश करेंगे कि यह पूरा हम dances और translation आपको कराएं फिर इसका दूसरा पार्ट जो होगा 7th unit का one is senza for translation Hindi to English यह क्या अच्य वन सेंज आच्या वैसे यहां अगले वाले में English to Hindi और यहां पर इस्टेंजा होगा इस्टेंजा मतलब कि कि पूइम का एक पार्ट होगा है पैसेज क्या होता है वह प्रोज का होता है गध्यांश इसको हिंदी में बोलते हैं और stanza को हिंदी में पध्यांश बोलते हैं, यानि कि पध्यका, यानि कि poetry का एक stanza आपको आएगा, वो आपको translate करना होगा, हिंदी टू इंग्लिष, अरे बापरे, आच्छा हिंदी की कविता दी होगी, हbur हिंदी की कविता को आप इंग्लिष में translate करेंगे, ये तो आपके लिए थोड़ा कठिन काम होगा माली जे कविता आ गई फाल सजाकर किसे पूजने चले प्राथी मतवाले कहां चले तुम राम नाम का पीताम बरतन पर डाले चले जूमते मस्ती में तुम क्या अपना पताए भूल कहां तुम्हारा दीप जलेगा कहां चड़ेगा माला फूल अब इसको जरख करके देखना आप ट्रांसलेट कैसे करेंगे बड़ा मुश्किल होता है इंग्लिश की जो पोईट्री है उसको एक बार को हम ट्रांसलेट कर लेते हैं हमाल विश्क उसकी जलेगा है को इसको पोईट्री को इंग्लिश में ट्रांसलेड यह हमारे लिए बड़े कमाल का विशे होगा और हम लोग चलिए कोशिश करेंगे इसको भी करेंगे इसमें बड़ा मज़ा आने वाला है और ये पोईम तो मैं आपको ज़रूर करवाऊंगी मेरी फेवरेट पोईम है खाल सजागर किसे पूजने तो चलिए आप हमारी जो last unit है उसको देखते हैं वहाँ भी translation है last unit में translation practice है one passage for translation तो एक आपको passage आएगा यानि कि गद्यांश आएगा translation के लिए English to Hindi अब उपर जो था 7th unit में वो तो Hindi to English था अब यहाँ English to Hindi English का passage आएगा और आपको हिंदी में translation करना हुगा इसकी practice तो मैं आपको वैसे खूब करवा चुकी हूँ इतना सारा prose मैंने आपको translate करके दिया कितने सारे essays मैंने हिंदी में translate किया हैं कितनी सारी points कितनी सारी stories आपको हिंदी में translate करके दिया है एक एक word आपको translate करके दिया है चलिए और इसको अलग से देखेंगे English to Hindi translation को फिर जो इसका last part है 8th unit का second part one stanza for translation एक यहाँ भी stanza होगा यानि पद्यांश होगा poem का translation Hindi to English है यह क प्रिंटिंग में की mistake तो नहीं होनी चाहिए यहाँ भी same चीज रिपीट होगी 8th unit में अगर आप लोगों की यहाँ university में क्योंकि यही सिलेवस almost सभी universities में हैं अपने यहां तो वीर बाहदुर सिंग पूरवान चल university में यही है अलीगड की राजा महिंद प्रताप university में भी सिलेवस है और रजू भीया university जो इलावाद में है वहां का यही है काफी बच्चों के message आते रहते हैं तो सिलेवस तो यही है सभी जगे लेकिन यह repetition मुझे थोड़ी सी doubtful लग रही है चलिए और जब books आएंगी वैसे तो यह university की website पर ही है जो सिलेवस है तो मेरे साब से सिल बस तो यही रहेगा यह बस इतना हो सकता है कि English to Hindi कर दें यहां पर वरने स्टेंजा फॉर ट्रांसलेशन English to Hindi कर दें क्योंकि यहां repetition हो रही है तो इसलिए मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है वैसे तो मैंने बलकि यह तो university से हमें प्रोवाइड कराया गया है तो डाउट की तो गुंजाइश नहीं है बच्चों मैंने अभी वीडियो यहां पॉज करके मैंने देखा वेबसाइट पर जाके तो वहां यहां यह English to Hindi ही दिया हुआ है ठीक है तो यह क्या है मैंने जो syllabus जब डाउनलोड किया था UP Higher Education की वेबसाइट से डाउनलोड किया था तब लेकि English to Hindi दिया हुआ है तो इसको हम क्या कर देते हैं एरो लगा देते हैं इधर से इधर English इधर आएगा और भई Hindi यह ऐसे एरो लगा देते हैं हो गया ना ठीक है तो अब इसको आप क्या पढ़ेंगे English to Hindi पढ़ेंगे Hindi to English न पढ़के English to Hindi तो यह रहेगा आपका syllabus और मेरे साब से अच्छा सलेवस है आपके लिए तफ तो नहीं है जो टफ आएगा सलेवस थोड़ा सा वो आपको आएगा थर्ड यर में जाकर यानि कि फिफ्ट सेमेस्टर में वहाँ थोड़ा सलेवस आपके लिए वाइड भी हो जाएगा अभी तो easy ही है comparatively और कोशिश करेंगे इसको upload करने की जितना हो सकेगा और आप लोग बने रहिएगा मेरे साथ all the best अच्छा एक चीज और मैं बताना बोले कि मैं playlist बनाती हूँ आप लोगों मैं से कई बच्चे धर ढूनते रहते हैं कि हमको ये वीडियो नहीं मिला वो वीडियो नहीं मिला तो हर semester की मैंने semester wise playlist बनाई हुई है इसके अलावा भी मैंने English poetry करके playlist बनाई हुई है English prose करके playlist बनाई हुई है जितने भी dramas पढ़ाती हूँ उनकी अलग playlist बनाती हूँ तो आप चैनल पर जाने के बाद playlist पर जाया कीजे तो आपको थोड़ी आसानी रहेगी अपना वीडियो ढूनने में ठीक है ये वीडियो अब खतम करती हूँ धन्यवाद